हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग हाई स्कूल और इंटर में पूछे जाने वाले कुछ बेसिक जो ट्रांसलेशन होते हैं उस पर से मैं आप लोग के कुछ डाउट को क्लियर करना चाहता हूं। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनके मन में एक बहुत बड़ा डर बैठा हुआ होता है कि यार ट्रांसलेशन पूछ दिया है और मैंने तो कभी ट्रांसलेशन पढ़ा ही नहीं, मैं कैसे इन सब का आंसर दे पाऊँगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बहुत तरह के उनके मन में डाउट होते हैं। तो डोंट वरी फ्रेंड्स, आज उन सभी तरह के डाउट्स को मैं आपके माइंड से निकालने वाला हूं। तो अगर आप लोगों ने ट्रांसलेशन बहुत नहीं पढ़ा है, थोड़ा भी अगर आप लोगों ने पढ़ा है यार, इज एम आर का यूज़, वाज और वर का यूज अगर आप लोगों ने पढ़ा है, तो आज मैं आपको समझाऊंगा कि ट्रांसलेशन उतना भी टफ नहीं है जितना कि आप सोचते हैं। ये बहुत ही इजी होता है, बस आपके मन में एक डर होता है यार कि, अ, ये मैं कैसे कर पाऊँगा या मैं कैसे नहीं कर पाऊँगा। तो बने रहिए फ्रेंड्स इस वीडियो के साथ, क्योंकि आज हम लोग इस वीडियो में बहुत सारे प्रॉब्लम्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, एक बात मैं बता दूं कि ये वीडियो जो है हाई स्कूल और इंटर के दोनों, अ, क्लास के बच्चों के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। इस वीडियो में आप लोग ध्यान से अगर देखते हैं तो यार आपको ट्रांसलेशन का बहुत सारा बेसिक नॉलेज आने वाला है। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मान लेते हैं कि ये एक मैंने जो ट्रांसलेशन का यहाँ पे एग्जाम्पल लिया हुआ है, ये आपके एग्जाम में आ गया। तो अभी आप क्या करेंगे, तो यहाँ पे जो हिंदी एग्जाम्पल है फ्रेंड्स, मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे हिंदी में क्या लिखा गया है। बहुत सारे बच्चे पढ़ करके कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार जो हिंदी में लिखा गया है ये बत-, ये मैं बना कैसे पाऊँगा। तो यहाँ पे मैं हिंदी आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बोला गया कि एक बार गुरु नानक के पास एक डाकू आया। ठीक है, बिल्कुल बेसिक सा सेंटेंस है। अगर आप इसे देखेंगे तो पास्ट एंड डेफिनेट का ये टेंस यहाँ पे लिखा गया है कि एक बार, एक बार गुरु नानक के पास एक डाकू आया और बोला, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, और बोला मैं डाकू हूँ। ठीक है, उसने कहा कि मैं डाकू हूँ, मैं अपने जीवन से तंग आ गया हूँ। ठीक है, मैं अपने जीवन से तंग आ गया हूँ, मैं सुधरना चाहता हूँ, मुझे कोई उपाय बताइए। ये सारी बात जो है वो डाकू कहता है। अच्छा, जब कोई कहता है तो वो सारी बात जो है डबल अंडर नाइन के यहाँ पे डबल, डबल इन्वर्टर कॉमा के अंदर आती है। तो वो बात जो डाकू ने कहा है उसको जो है डबल इन्वर्टर कॉमा के अंदर यहाँ पे लॉक किया गया है। अब गुरु नानक ने कहा, अब जो भी बात यहाँ पे गुरु नानक बोलेंगे उनकी सारी बातें यहाँ पे डबल इन्वर्टर कॉमा के अंदर आएंगी। उन्होंने कहा कि तुम, तुम चोरी करना और झूठ बोलना छोड़ दो। गुरु नानक ने क्या कहा कि तुम चोरी करना और झूठ बोलना छोड़ दो, सब ठीक हो जाएगा। यहाँ पे गुरु नानक की बात खत्म हो जाती है।
यहीं पर आपको एक चीज़ बस समझना है कि आप जो भी बातें गुरु नानक के द्वारा बताई गई हैं उन बातों को जब आप इंग्लिश में लिखें तो उस टाइम आपको डबल इन्वर्टर कॉमा का यूज करना है। यार ये डबल इन्वर्टर कॉमा इतने इंपॉर्टेंट होते हैं कि अगर आप इसे नहीं लिखते हैं तो आपके नंबर कटने के हाईली चांसेस है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपके नंबर कट जाएंगे। इस बात यहाँ पे देखिए, इस पर डाकू ने बोला, ठीक है, इस पर डाकू ने कहा कि मैंने बहुत कोशिश की पर ऐसा न हो सका, ठीक है। डाकू ने कहा कि मैंने बहुत कोशिश की कि मैं झूठ बोलना और चोरी करना छोड़ दूं, पर ऐसा नहीं हो सका। तब नानक ने कहा, ठीक है, तब नानक ने कहा, तब ठीक है, जो तुम्हारा मन में आए करो, ठीक है, जो तुम्हारे मन में आए वो करो, लेकिन बाद में अपनी बातों का बखान करके सबको बता देना। डाकू को यह काम आसान लगा, ठीक है। उन्होंने कहा कि जो भी तुम्हारे मन में आए वो करो और बाद में अपनी बातों का बखान करते हुए सबको बता देना। तो अभी ये टेंस पढ़ के बच्चों के मन में ये डाउट होता है कि यार इतना बड़ा सेंटेंस मैं कैसे बना पाऊंगा, मन में डाउट है ना। अब चलिए हम लोग इसके इंग्लिश को देखते हैं कि इसका इंग्लिश जो है कितना आसान है यार, कितना बेसिक सा इसका इंग्लिश है, जो हमें देख करके लगता है कि ये बहुत ही मतलब भारी होगा, बहुत ही मतलब डिफिकल्ट होगा। यहाँ पे देखिए, एक बार, जो एक बार बताया गया इसको आप वंस भी लिख सकते हैं या फिर एक दिन, ठीक है, एक दिन। A dacoit come to Guru Nanak, ठीक है, एक डकैत जो था वो गुरु नानक के पास आया एंड सैड, और उनसे कहा I am ए डकैत, ठीक है, कि मैं जो है डकैत हूँ या मैं जो है डाकू हूँ, ठीक है। I am fed up, मैं, मैं तंग आ गया हूँ। I am fed up with my life, ठीक है, मैं अपने जीवन से तंग आ गया हूँ। I want to amend my life, मैं अपने जीवन को क्या करना चाहता हूँ, मैं अपने आप को सुधारना चाहता हूँ। I want to amend myself, मैं अपने आप को सुधारना चाहता हूँ। टेल मी सम वे, मुझे कोई उपाय बताइए। Tell me some ways, Guru Nanak said, इस पे गुरु नानक ने कहा, यहाँ पे देख रहे हैं फ्रेंड्स, गुरु नानक ने कहा, गुरु नानक सैड, उन्होंने कहा कि चोरी करना और झूठ बोलना छोड़ दो, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि गिव अप, गिव अप का मतलब होता है छोड़ देना, टेल, टेलिंग लाई, ठीक है, टेलिंग लाई का मतलब होता है झूठ बोलना, एंड रॉबरी का मतलब होता है, रॉबरी का मतलब होता है फ्रेंड्स चोरी करना, ठीक है, या डकैती करना। तो तुम चोरी करना और डकैती करना छोड़ दो, तो गिव अप, गिव अप का मतलब होता है छोड़ दो। टेलिंग अ लाई का मतलब होता है झूठ बोलना, एंड रॉबरी का मतलब होता है चो, चोरी करना। और जब तुम ऐसा कर दोगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो एवरीथिंग will be right, ठीक है, सब कुछ ठीक हो जाएगा मतलब एवरीथिंग will be right. अगर आप कोई बात फ्यूचर में बोलते हो, मतलब किसी से आप बोलते हो कि तुम टेंशन मत लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो you can say that कि everything will be all right, ठीक है, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
अब देखिए उन्होंने कहा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। इस पर डाकू ने कहा, अब देखिए इस पर डाकू ने कहा तो एट दिस, इस पर के लिए लिखा जाता है at this. The dacoit replied, ठीक है, डाकू ने कहा, डाकू ने कहा का मतलब क्या है, उसने रिप्लाई किया, मतलब उसने जो है उनके बात का उत्तर दिया और कहा कि मैं बहुत कोशिश, यहाँ पे देखिए मैंने बहुत कोशिश की पर ऐसा हो ना सका। यहाँ पे कैन और कुड का यहाँ पे यूज किया जाएगा। आई ट्राइड अ लॉट, ठीक है, मैंने बहुत कोशिश की, आई ट्राइड अ लॉट या आई या आई ट्राइड वेरी मच, ठीक है।
But it could not happened, right friends, but it could not happened. तो यहाँ पे ये सारी बातें बोली जा रही हैं।
ये पढ़ते टाइम कितना डिफिकल्ट लग रहा था फ्रेंड्स, बट यहाँ पे देखो इसका ट्रांसलेशन कितना बेसिक है। अगर आप इस चीज़ को दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेते हो फ्रेंड्स तो ट्रांसलेशन आपको बिल्कुल मतलब आसान लगने लगेगा। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल नॉर्मल यहाँ पे यूज़ किया गया है कि आई ट्राइड अ लॉट, मैंने बहुत कोशिश किया, but it could not happen, ठीक है, पर ऐसा नहीं हो पाया। तब नानक ने कहा, यहाँ पे देखिए तब नानक ने कहा, तब के लिए यहाँ पे देन लगाया जाता है, ठीक है, देन नानक सैड, ठीक है, देन नानक सैड। यहाँ पे नानक रिप्लाइड नहीं लिखा जाएगा क्योंकि वो उसकी बात को सुनकर के अब दोबारा कुछ कह रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे रिप्लाई नहीं लिखा जाएगा, सैड कहा जाएगा। उन्होंने कहा तब ठीक है, ठीक है, उन्होंने कहा कि ओके देन या देन ओके. अगर देन ओके और ओके देन आगे पीछे लिखते हैं तो यहाँ पे ज़्यादा कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। जो तुम्हारे मन में आए करो, यहाँ पे देखिए जो तुम्हारे मन में आए करो, तो do whatever you want to do, ठीक है, do what ever, जो चाहे वो करो, यू वांट टू डू, जो तुम करना चाहते हो, ठीक है। इस चीज़ को यार आप दो तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें, बिना मेहनत के यार कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है, ठीक है। तो मेहनत तो थोड़ा सा करना पड़ेगा क्योंकि ये पढ़ाई है, तो बिना समय दिए आप लोग अचीव इसको नहीं कर सकते। आगे देखिए फ्रेंड्स, लेकिन बाद में अपनी बातों का बखान करके सबको बता देना, ठीक है, बट लेटर, ठीक है, but later narrate your deeds to all, ठीक है, narrate your deeds to all. डाकू या, डाकू को यह काम आसान लगा। The dacoit found this an easier way, easier way का मतलब सबसे ज़्यादा आसान लगना, ठीक है, इसे जो डाकू था उसे जो है बहुत ज़्यादा यह काम जो है आसान लगा। तो फ्रेंड्स मैंने ये एग्जाम्पल दिखाकर आपको बस इतना समझाने की कोशिश की कि जब हम लोगों ने इसका हिंदी पढ़ा था तो हमें देख करके ऐसा लग रहा था कि ये बहुत ही टफ हो सकता है, it can be very tough, but जब हम लोगों ने इसकी इंग्लिश को देखा तो here we can see that here is no any difficult word, जिसे हम ऐसा कह सकते हैं कि यार ये मुझे आता ही नहीं है। क्या यहाँ पे कोई आपको ऐसी वर्ड दिखाई दे रही है जो कि बिल बहुत डिफिकल्ट हो और वो आपको आता ही ना हो? हाँ, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनको आप शायद पहली बार देख रहे हो, तो यार पहली बार देखोगे क्यों नहीं? इसके पहले अगर आप लोगों ने पढ़ा होता तो उसके पहले आप लोगों ने देखा होता। बट हाँ, अगर आप इस चीज़ को लिटरली दो तीन बार अगर यूज़ करते हो, बार बार पढ़ते हो, बार बार समझते हो, तो आपको ट्रांसलेशन आपके लिए उतना ज़्यादा टफ नहीं होगा। मैं आपको बस इतना ही समझाना चाहता हूँ कि बिना मेहनत को तो यार भोजन भी नसीब नहीं होता, तो थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा। तो आई होप कि फ्रेंड्स ये जो ट्रांसलेशन वाला जो वीडियो है वो आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। और मैं एक और नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को के लिए एक बहुत ही अच्छा सा ट्रांसलेशन लाऊंगा और उसमें भी आपको समझाऊंगा कि ज़्यादा ट्रांसलेशन जो होते हैं वो टफ नहीं होते हैं, आप उन्हें आसानी से समझ सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स इसके अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching this video.